आशीर जी धुरुपत के विशय में कुछ जानकारी हमारे दर्शकों को देना चाहेंगे? और शास्तिय संगीत में भी सबसे ज्यादा शास्त्री है, मलत अब सबसे ज्यादा शास्त्र से बंधा हुआ गायन शली धुरुपत है आपका धुरुपत गायन की ओर जुकाव कैसे हुआ? जब मैं कॉलेज में बढ़ता था, उस समय मैंने डुरुपत गायन का एक रिकॉर्डिंग सुना, मैंने बड़े लागर बंधों का और उससे मैं बहुत परभावित हुआ क्योंकि उनका जो पूरा जो कंठ स्वर था, जिस तरह से वो आवाज लगा रहे थे लग रहा था जैसे कोई बहुत गहरी किसी जगह, जगह से यह आवाज आ रही है, कि मतलो आवाज में और पूरे उसमें कि इतनी गहरा ही थी, जिसने मुझे बिल्कुल खीच लिया, मैं उस रिकॉर्डिंग को मैं बीसो बार, जो है मैं दसो बीसो बार, सैगरो बार मैं सु प्रतिनी थी, उस्ताद जिया महयुद्दीन डागर, जो रुदर वीना बजाते थे, उनका एक प्रोग्राम हुआ, मैंने बार में पढ़ा और मैं प्रोग्राम में गया, और प्रोग्राम के बाद मैंने उनके पैर चुए, और मैंने कहा कि आपका जो यह जो धुरुपत ग दुरुपत गायन के भविशे पर क्या सोचते हैं? जो है यूरोक अमेरिका में टूर करके, क्योंकि वहाँ इसकी बहुत लोग प्रियता है, तो पिछले साली मैं लगबग 7-8 बार मैं भारत से बाहर गया, लगबग 50-60 प्रोग्राम हुए मेरे अंतरराश्ट्रियस तरपर, तो इधुरुपत के इंदर में जो बच्चे सीख कर रही है, मेरा इरादा है कि इन 4 सालों में मैं कुछ अच्छे लोगों को तयार करूं, जो की इस परंपरा के आधार वाहक भविश्य में बन सकते हैं, वो काबिल धुरुपत गायप और धुरुपत के शिक्षक गुरु बन सकते हैं, ऐसे लोगों को तयार करना है, गायन क इतिहास के सबसे प्राचीन विधा पर आपकी जानकारी निश्चत रूप से बढ़ गई होगी